गुड मॉर्निंग क्लास एट्थ मैं Mrs Pooja Singh Lalbagh girls inter college की ओर से इस यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत करती हूँ। बेटा, मैंने आश्रम चैप्टर आप लोगों का अर्थ बता दिया था। इसकी जो वर्ड मीनिंग थी, शब्दार्थ मैंने लिखवाया था आप लोगों को और कॉपी में भी काम करने के लिए कहा था। अब इसके बाद मैं इसके क्वेश्चन आंसर है आप लोगों को बताती हूँ, उसको आप लोग कॉपी में लिखेंगे। पहला क्वेश्चन है, एक पदेन उत्तर मतलब एक शब्द में आंसर देना है इसका। आश्रम से समीपे का नदी प्रवहति, आश्रम के समीप पे कौन सी नदी बहती है? तो का की जगह पर आप लिखेंगे गोमती नदी। आश्रम से समीपे गोमती नदी प्रवहति। दूसरा क्वेश्चन है, काले काले क वर्षति स्म, काले काले क वर्षति स्म, तो क की जगह पे लिखेंगे मेघ, मेघ। ये देखिए आंसर मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है आप लोगों के लिए, गोमती मेघ। तो काले काले मेघ वर्षति स्म आंसर होगा। वृक्षेषु कस्य कुर्दनम आनंद आनंदम ददाति, वृक्ष पर कौन कूदता है जिसे आनंद मिलता है? तो कस्य की जगह पे लिखेंगे वानरस्य, वृक्षेषु वानरस्य कुर्दनम आनंद ददाति। फिर चौथा क्वेश्चन है, आश्रमे भेदभावम बिना के निवसति, आश्रम में भेदभाव के बिना कौन निवास करता था? आश्रमस्य भेदभावम बिना के की जगह पे लिखेंगे छात्रा, सभी बच्चे अर्थात छात्र जो है बिना भेदभाव के निवास करते थे। आश्रमस्य प्रदेशस्य अस्माकं प्रदेशस्य कस्मिन् जनपदे नैमिषारण्य अस्ति, हम हमारे किस प्रदेश के प्रदेश के जनपद में नैमिषारण्य स्थित है? सीतापुर जनपद। तो इसमें कस्मिन की जगह पे, कस्मिन की जगह अंडरलाइन में कर देती हूँ, कस्मिन की जगह पे लिखेंगे सीतापुर जनपद, सीतापुर जनपद में नैमिषारण्य स्थित है। फिर इसके बाद हमारा next chap next question answer है, प्रश्न प्रश्नान उत्तरान लिखती, इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं, तो इसको आप कॉपी में करिए, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आगे बताती हूँ। Thank you.